हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग जानेंगे क्रैश कोर्स में कि हम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा मैट्रिक में नंबर कैसे ला सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सबसे पहले अगर आप वीडियो अपने यूट्यूब पर पाना चाहते हैं तो बेल आइकन भी दबा दीजिए। इससे क्या होगा कि हम जो भी वीडियो डालेंगे वो आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचेगा और ये से हम आसानी से अपने मैट्रिक कोर्स तैयारी कर सकते हैं। छोटे छोटे से क्वेश्चन है, उसको अगर ऐसे हम याद कर लेते हैं तो आसानी से याद हो जाएगी और मैट्रिक में अच्छे से अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो ये पूरे वीडियो देखने के लिए लास्ट तक बने रहें। चलिए हम आपके साथ आते हैं कि ये हम एनुअल एग्ज़ाम यानी 2020 वाले लेते हैं और क्योंकि पीछे के क्वेश्चन से हमें रिवाइज करने में अच्छा लगता है कि कौन से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, उसके अनुसार हम चलते हैं। देखिए, पहले जब भी अगर हम कोई भी आदमी अगर नए नए हैं, आप टेंथ क्लास में हैं, आप पहली बार बोर्ड की एग्ज़ाम देते हैं तो आपको बहुत सारी परेशानियाँ होती हैं। कैसे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, कैसे होगा, नहीं होगा, कहूँ गलत न हो जाए, ये है वो है, बहुत सारे प्रॉब्लम होती है। तो चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहिए और आगे देखिए क्या करा। सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखा हुआ परीक्षार्थियों के लिए निर्देश, परीक्षार्थियों के लिए निर्देश है, कहता है कि इसमें कुल छियासठ प्रश्न है और आपको टाइम जीत दिया जा रहा है तीन घंटा पंद्रह मिनट का और टोटल मार्क्स आपका हंड्रेड है। पहला कहता है कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने ही शब्दों में उत्तर दें, यानी कि परीक्षार्थी विद्यार्थी को हर हाल में जो उत्तर है कोशिश करेंगे कि अपने ही शब्दों में हो, किसी का नकल न करें। दूसरे, यानी हम जो भी क्वेश्चन बनाएंगे उसके दाहिने साइड में हमारा अंक निर्धारित रहेगा और इस प्रश्न को पढ़ने के लिए हमें पंद्रह मिनट का समय दिया अतिरिक्त दिया जाता है। प्रश्न जो है हमें दो खंड में मिलती है, एक होगा आपको ऑप्शन वाले और दूसरा होगा आपको थ्योरी लिखने वाले। आपको ऑप्शन वाले में ये तो इसमें साठ दिया हुआ है, बट आपको एग्जाम में पूछा जाएगा लगभग सौ सौ क्वेश्चन पूछेगा और उसमें से आपको मात्र पचास का जवाब देना। और ओमर सीट पर कोई भी वाइटनर हो या कोई अदर पदार्थ हो या ब्लेड हो, नाखून का प्रयोग न करें। ओनली फॉर उस ब्लॉक को सिर्फ आप जो डब्बा रहेगा भरने वाला, रंगने वाला, उसको सिर्फ बॉल पेन से यूज करें, बॉल पेन से ही रंगें। और चलिए हम इसके साथ आप यूट्यूब चैनल पर बने रहें और हम क्वेश्चन देखना स्टार्ट करते हैं। देखिए, कहता है कि अंबेडकर ने भारत की बेरोजगारी का प्रमुख एवं प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं। ये क्वेश्चन ऑप्शन में है और इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं और ऐसे क्वेश्चन आप आसानी से याद कर लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन कहता है सभ्य समाज की आवश्यकता क्या है, हु आर शत्रुज शूद्राज जो है किसकी रचना है। ये आपका फर्स्ट चैप्टर से है हिंदी का। बीस के दांत है, झोंपड़ी और महल की लड़ाई में अक्सर कौन जीतते हैं, सच्चे भारत के दर्शन कहाँ ब-, सच्चे भारत कहाँ बसता है। और सारे ऑप्शन है, सारे ऑप्शन, चार ऑप्शन में से एक को टिक लगाना है। अगला देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, कहता है कि भारत से हम क्या सीखें, पाठ गद्य की विद्या कौन सी है। दूसरा अगला क्वेश्चन है, दूसरे के इशारों पर भटकने वाले लोगों को क्या कहते हैं। मैक्स मुलर के पिता का नाम क्या था। कंठ और केन का जर्मन भाषा में किसने अनुवाद किया था। इसमें कहेगा, यानी ऐसे भी क्वेश्चन मिलते हैं कि शुद्ध वाक्य कौन है, यानी तीन आपका गलत सेंटेंस देगा और उसमें से एक को आपको जो सही होगा उसको चूज करना है। इसके अलावा कहता है सर्वोत्तम का संधि विच्छेद करें। अब ये संधि से है, व्याकरण है। गुस्सा पीना यानी मुहावरा है, यानी आप मुहावरा भी याद कर लीजिएगा टेंथ में, अच्छा रहेगा। चलिए आगे क्वेश्चन बने रहिए, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है परंपरा का मूल्यांकन का रचनाकार है। आपको ऑप्शन देगा, लेखक का नाम बताना, बता दीजिएगा। एक पतंग अनंत में किनकी रचना है। अशोक वाजपेयी का जन्म कब हुआ। मछली शीर्षक पाठ के लेखक कौन है। अंगूठा दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या है। गुप्त का विलोम शब्द क्या होगा। इसका पर्वत का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। यानी चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को चूज करना है। आगे बने, लंबोदर में कौन सा समास है। लड़का आया था कौन काल में है। आम का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। धनहीन कौन सा समास है। माता पिता में कौन सा समास है। अनुराग में कौन सा उपसर्ग है। गुरु नानक कौन थे। ये आपका सारे के सारे क्वेश्चन है जो व्याकरण से भी कुछ है और हमारे चैप्टर से भी है।
आप ज़्यादा से ज़्यादा आप मॉडल सेट के यूज करके, क्वेश्चन बैंक का इस्तेमाल करके सारे जो हम क्वेश्चन बता रहे हैं उसी क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा और आप टेंथ में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर उठा सकते हैं। अगला कहता है जपूजी किसकी रचना है? नाखून क्यों बढ़ते हैं? वीर लीला किसकी रचना है? घनानंद का जन्म कब हुआ? स्वदेशी कविता किसके संकलित है? दही वाली मंगम्मा किस भाषा से अनुदित कहानी है? अस्मिता का सही अर्थ क्या है? ये अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव में देखिए, निम्नलिखित में से कौन वाक्य शुद्ध है? यानी फिर तीन गलत देगा, एक आपका सही देगा। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? टॉल टॉलस्टॉय कौन थे? नौबत खाने में इबादत पाठ के केंद्र में कौन थे? यानी इसमें से आपको एक का नाम बताना है। बिस्मिल्लाह खां का प्रिय वाद्य यंत्र क्या था? अक्षर की कहानी किसकी रचना है? शिक्षा और संस्कृति किनकी रचना है? यानी आपको राइटर का भी नाम याद कर लेना है। और व्याकरण में खास करके आप संज्ञा हो, समास है, संधि है, उपसर्ग है, प्रत्यय है, मुहावरा है, पर्यायवाची शब्द है, ये खास करके आप याद कर लें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता, पाठ में आप एक एक चीज का याद करके रखना। कहता बहादुर को लेखक के घर पर ले बहादुर को लेखक के घर कौन लाया था? सुजाता का वास्तविक नाम क्या है? सातकोरी होता कहाँ के प्रमुख कथाकार हैं? मंगम्मा किस शहर में दही बेचा करती थी? पूर्वज लक्ष्मी के लिए कितना खेत छोड़ गए थे? मंगू कब से पागल थी? संसार का संधि विच्छेद करे। अगला 48 तो हो गई, अब 49 में इंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? वेदना में प्रत्यय है। मनुष्य कौन संज्ञा है? प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? गुरु नानक की भेंट किस मुगल बादशाह से हुई थी? मछली शीर्षक पाठ साहित्य की कौन विद्या है? हम बार बार नाखून क्यों काटते हैं? इसके अलावा और देखिए, कहता है कि नागरी लिपि पाठ साहित्य की कौन विद्या है? पठित पाठ के आधार पर आप बताइए कि मोटर कार को खतरा किससे हो सकता है? भाईचारे का दूसरा नाम क्या है? भारत की सर्वाधिक आबादी कहाँ बसती है? वारेन हेस्टिंग का गवर्नर जनरल था। तो ये आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा सौ। अभी फ़िलहाल आपका एनुअल एग्जाम दो हज़ार बीस का है, यानी हम पीछे से आप देखेंगे तो कुछ कुछ क्वेश्चन को मैनेज करके देखेंगे तो लगभग लगभग यही क्वेश्चन को रिपीट की जाती है एग्जाम में। तो ज़्यादा करके कोशिश करेंगे कि आप ये सारे क्वेश्चन अपने बुक में से जो भी सर पढ़ें उससे क्या करें, नोट करके और ये क्वेश्चन याद कर लें कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सके और ज़्यादा क्वेश्चन टकराने की संभावना भी है।
अगला कहता है कि आपका गद्यांश दिया रहता है, गद्यांश देगा आपको दो ठो, दस दस नंबर का रहेगा, और दोनों में से देखिए जैसे एक नंबर में बोला निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक एक गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर दे, यानी आपको एक नंबर क्वेश्चन में दो गद्यांश देगा और दो गद्यांश में से आपको सिर्फ एक ही गद्यांश बनाना है। यानी एक देखिए क है और दूसरा देखिए यह ख में दिया हुआ है, यानी क वाला बनाएंगे तो ख को छोड़ देना, अगर ख बनाएंगे तो क को छोड़ देना है। यानी दोनों में से किसी एक ही गद्यांश को पढ़ के बनाना है, दोनों नहीं बनाना है या दोनों नहीं छोड़ना है, दोनों में से किसी एक ही गद्यांश को बनाना है, या आप क बनाइए या ख बनाइए, और इसका आंसर उसी में से ढूंढ ढूंढ करके आपको बताना पड़ता है। पहले इसको बनाने से पहले, जैसे बनाने में आसान कैसे हो गए, पहले इस क्वेश्चन को एक मरते पढ़ लेना, जो भी गद्यांश बनाइएगा, और क्वेश्चन पढ़ने के बाद उस गद्यांश को पढ़िएगा, जिससे गद्यांश पढ़ते जाइएगा तब आपके क्वेश्चन दिमाग में दौड़ता रहेगा और तुरंत उस पर टिक लगेगा, यानी कि वो आंसर आपको जल्दी मिल जाएगी। अगला देखिए, अगला भी गद्यांश से होगा आपका, फिर से कहेगा दो गद्यांश है और दो गद्यांश में से किसी एक का ही आंसर दे, या दो नंबर में क्वेश्चन है, कहता है निम्नलिखित गद्यांशों को पढ़ना है और उसमें से किन्हीं एक ही गद्यांश को उत्तर देना है, दोनों में से किसी एक को। अब देखिए दोनों गद्यांश में से किसी एक गद्यांश का उत्तर देना, तो दोनों में से किसी एक गद्यांश का उत्तर देना, तो पहला आपका फिर यह क में आया और दूसरा देखिए आपको फिर से ख आएगा, यानी ख आपको यहाँ दिया हुआ, तो क का ये पूरा सारा था। यानी कि जो भी आपके पास गद्यांश मिलेगा एग्जाम में, तो दोनों में से कोई एगो फिर से बनाएंगे, दो नंबर में भी आप क का बना दे या ख का बना देगा, आपको कोई नंबर कहीं पर डिमाइजिंग नहीं होगा, यानी काटेगा नहीं, आपको कोई एगो बना दीजिए और उसी का आंसर उसी में से ढूंढ के बनाना है। अगला क्वेश्चन कहता है क्या कि आप एक एप्लीकेशन लिखें। एप्लीकेशन कहता है, सॉरी एप्लीकेशन कहते हैं निबंध है, निबंध आपका ढाई सौ से तीन सौ पे, तीन सौ शब्द में आना चाहिए, यानी कि आपको लगभग दो पेज प्लस या दो पेज के आसपास निबंध लिखना पड़ेगा। जैसे कहता है भारतीय किसान पर लिखना है, तो भारतीय किसान पर आप जैसे बच्चे में लिखते तो वैसे नहीं लिखना, अब हेडिंग बाय हेडिंग लिखना है। जैसे कि भारतीय किसान एक नंबर में, तो एक नंबर तीन का क है तो तीन का क लिखकर डैश देंगे। एक नंबर में कहता है भूमिका है तो भूमिका लिख करके उसको अंडरलाइनिंग कीजिए, नीचे से उसको डंड दीजिए, उसके बाद डैश दे करके भूमिका के बारे में बताइए कि भारतीय किसान की क्या स्थिति है। फिर उसके बाद भूमिका बता देंगे, उसके बाद नीचे स्थिति बताएंगे, किसान को आवश्यकता क्या होता है वो बताएंगे, उसको हमें सहयोग क्या करना है उसके बारे में बताना है, और अंत में सब चीज़ का जो निचोड़ आएगा, जो निष्कर्ष आएगा, उपसंहार जिसको बोलते हैं, वो लास्ट में हम लिख देंगे। उसी प्रकार से विज्ञान के चमत्कार में भी लिखना है, यानी कि एक एक को हमें हेडिंग लगा लगा करके बना बना करके ही उसका आंसर देना है।
तो अगर निबंध लिखी जाती है तो हमें दस नंबर मिलता है। अगला क्वेश्चन मिलेगा आपको कि एक अप्लीकेशन लिखें, प्रधानाध्यापक के पास लिखो, छुट्टी के लिए हो या हो सके आपको मिल सकता है परीक्षा शुल्क माफ़ करने के लिए हो या विलंब शुल्क हो, इन्हें बहुत सारे ऐसे प्रकार के होते हैं सब प्रधानाध्यापक के पास जिसमें आपको पत्र लिखना पड़ता है, या नहीं तो दो दोस्तों के बीच आपको एक संवाद लिखना पड़ता है। जैसे लिखा जल प्रदूषण के विषय पर दो छात्रों के बीच संवाद लिखे। जैसे डॉक्टर रोगी के पास, डॉक्टर साहब के पास जाएगा तो रोगी क्या बोलेगा, तो रोगी को डॉक्टर साहब क्या सलाह देंगे। उसी प्रकार से दो दोस्तों के बीच जल प्रदूषण को लेकर के जल देखो इतना प्रदूषित कैसे हो गई उसके बारे में बताना है। इसके बाद क्वेश्चन आती है आपकी क्वेश्चन का चैप्टर का, जिसमें दिया गया निम्नलिखित में से किसी पाँच प्रश्न का उत्तर दीजिए। क्वेश्चन तो आपको ज़्यादा है लेकिन इसमें से सिर्फ क्वेश्चन का जवाब पाँच को देना है, बेसी के नहीं दीजिएगा। जो क्वेश्चन आएगा उसी को जवाब देना है, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। तो क्वेश्चन है सच्चे लोकतंत्र की स्थापना के लिए लेखक ने किन विशेषताओं को आवश्यक माना है, किन विशेषताओं को आवश्यक माना है, किन विशेषताओं को आवश्यक माना है। दूसरा क्वेश्चन है हर बरस आवनियों में कब और कैसा समारोह हुआ करता है, यानी आवनियों चैप्टर का है। सेन साहब खोखा में कैसी संभावना भी देखते थे। मन लेहू पै देहू छटाक नहीं से कवि का क्या अभिप्राय है। भारत माता का हास भी राहु ग्रसित क्यों दिखाई पड़ता है। कवि को वृक्ष बूढ़ा चौकीदार क्यों लगता है। बहू ने सास को मनाने के लिए कौन सा तरीका अपनाया। माँ माँ मंगू को अस्पताल में क्यों नहीं भर्ती करना चाहती थी, विचार करें। यानी सब आपके क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, हल्का भी है और याद करके आसानी से आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। और इसका शब्द सीमा समझ कर कम से कम तीन लाइन, चार लाइन, पाँच लाइन, पाँच लाइन मैक्सिमम तक आप इसका जवाब दीजिए, आपका बीस से तीस वर्ड रहेगा और अच्छे से अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि छः नंबर में निम्नलिखित में से दो क्वेश्चन है, दो में से किसी एक का जवाब देना है। या आप बिरजू महाराज के जीवन में सबसे दुखद समय कब आया और उससे संबंधित प्रसंग का वर्णन करें, जब उसके पिताजी गुजर गए थे सर। दूसरा है अर्थ स्पष्ट करना, यानी कविता का दिया हुआ है इसका भाव स्पष्ट करना, किसके माध्यम से कवि क्या बताना चाहते हैं ये अब आपको बताना है। तो कुल मिलाकर यह है कि आप घबराना नहीं, ये सौ नंबर आसान है और टेंथ क्लास में यह पाना भी बहुत आसानी हो गई कि हमें कुछ प्रैक्टिस करना, कुछ याद कर लेनी। चलिए, तो यह आपका मैनुअल वाला का है। अब कुछ देख लेते हैं जो नन हिंदी पढ़ते हैं उर्दू वाले के लिए। उर्दू वाले के लिए नन हिंदी कैसा होता है? देखिए उर्दू वाले के लिए नन हिंदी भी सेम वही होती है, बस इसमें देखिए क्वेश्चन क्या है। आपको जो एट क्लास का हिंदी होता है वही नन हिंदी होती है। मोहसिन के पास कितने पैसे थे, ईदगाह चैप्टर का है। हामिद चिमटा कितने पैसे में लाया? चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देवे बना, किस कविता की पंक्ति है? बाल गोविंद भगत के बेटे को आग किसने दिया? पुलिरिया रोड से हुंडरू की दूरी कितनी है? ये है आपका। और अगला क्वेश्चन है, कहता है कि गोपियों ने कृष्ण की मुरली क्यों छुपाई? ठेस कहानी में कहाँ की लोक संस्कृति का प्रभाव वर्णन है? काकी की सबसे छोटी बेटी कौन थी? बच्चे के दुआ कविता किसके द्वारा लिखी गई है? स्त्रियां भी निहत्थों पर वार नहीं करेगी, यह किस पाठ से ली गई है? प्रकाश सुख स्वस्थ त्याग से। बैठक में कौन पढ़ते है? चिड़िया का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो जैसे आपको उस हिंदी में रिपीट किया गया वैसे यही, लेकिन ये एट क्लास का हिंदी है, आप आसानी से याद कर सकते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बताना है। अगला क्वेश्चन है आपका अधम, अधम का विलोम यानी उल्टा शब्द बताना, विपरीतार्थक है। आजन्म कौन समास है? अपमान में कौन उपसर्ग है? पश्चिम का कौन संज्ञा है? शुद्ध शब्द क्या है? शुद्ध शब्द है यानी तीन आपका गलत होगा, एक आपका सही होगा। नयन का संधि विच्छेद करें। ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से के लेखक कौन है, उसका नाम बताना है कि इसमें लेखक कौन होगा। और अगला क्वेश्चन, ईर्ष्या का काम क्या है? तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किसने किया? किसे शांति भद्र भी कहा गया है? विक्रमशिला का आविर्भाव किस राजा के संरक्षण में हुआ? दीदी की डायरी पाठ क्या है? संजू को डायरी लिखने की प्रेरणा किससे मिली थी? आ, पीपल शीर्षक कविता के केंद्र में क्या है, यह आपको बताना। अगले क्वेश्चन, जो रहीम जो रहीम दिन ही लखे दीनबंधु सम होए, किस लेखक पर सटीक बैठती है? दीनबंधु निराला किसके द्वारा लिखा गया है? खेमा कैसी कहानी है? होटल के मालिक का नाम क्या था? खुशबू रचते हैं हाथ कविता के कवि कौन है? तपोवन का संधि विच्छेद करें। जैनब खानम कहाँ की रहने वाली है?
और विक्रमशिला उत्कृष्ट शिक्षा का केंद्र बन गया था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? होटल के पास क्या था? कौन सी प्रतियोगिता में सोनी ने प्रथम स्थान प्राप्त की? बिहार की बेटियों के असाधारण विशेषताओं का उद्घाटन करता है। कर्पूरी ठाकुर ने कॉलेज का त्याग कब किया? घर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? ये है आपका क्वेश्चन। कहता है कि अर्थ अर्थ का विलोम क्या होगा? बात का धनी मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इनमें शुद्ध स वाक्य क्या है? सभा भवन कौन सा समास है? कर्पूरी ठाकुर कब ताजपुर विधानसभा क्षेत्र से जीते थे? कसारा क्या लेने बाजार गया था? ये आपके अगले क्वेश्चन। भला बुरा कौन सा समास है? दीनबंधु निराला की नियुक्ति सबसे पहले कहाँ हुई थी? व्यक्ति को प्रत्येक दिन क्या लिखना चाहिए? ईर्ष्या का संबंध किससे होता है? ईर्ष्यालु व्यक्ति आनंद नहीं उठा पाता है। रामधारी सिंह दिनकर कहाँ के रहने वाले थे? पद्मा कौन थी? कहता है महमूद के पास कितने पैसे थे? हामिद की दीदी का क्या नाम है? मानवता में प्रत्यय समी ने क्या लिया? ईदगाह शीर्षक कहानी के आलोक में क्या बताया? बालगोबिन भगत का बेटा कैसा था? प्रकाश में उपसर्ग सिरचन जाति का क्या है? इसमें भी वही गद्यांश है, आपको दो गद्यांश में से कोई एक ही गद्यांश पढ़ के जवाब देना है। जैसा आपको उस हिंदी में था उसी प्रकार से इस भी हिंदी में गद्यांश वही होगा। एक आपको लेख लिख, निबंध लिखना है, निबंध भी आपको उसी प्रकार से लिखने हैं। इसके चलो हम क्वेश्चन बता देते हैं कि इसका क्वेश्चन कैसी होती है। तो चलिए इसका क्वेश्चन हम देखते हैं। सारे क्वेश्चन उसी प्रकार का था। कहता नमाज खत्म होने के बाद, नमाज खत्म होने के बाद लोग क्या कर रहे थे? चिमटा देकर अमीना के मन में कैसा भाव जगा? हुंडरू का झरना कैसे बना? आपके विचार से सिरचन का महत्व कम क्यों हो गया? पद्मा के ललकारने के बाद भी अशोक ने युद्ध करना स्वीकार क्यों नहीं किया? मोको शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया? कैसा वातावरण मिलने पर बुलबुल पंछी गाने लगती है? खुशबू रस्ते हाथ से क्या तत्पर है? और इसके अलावा जो छः नंबर क्वेश्चन है, आपको दो में से किसी एक का जवाब देना है जो आपके पाँच नंबर के लिए होती है। कहता लेखक ने वैद्य और हकीम पर क्या क्या कहकर व्यंग किया है, उनमें से सबसे तीखा व्यंग किस पर है, उल्लेख कीजिए। या आपको सुदामा के आगमन की सूचना देते हुए द्वारपाल की मनोदशा का चित्रण कीजिए। और ये सारे क्वेश्चन आपको याद कर लेनी है, क्योंकि यह आपको 2020 में पूछा, हो सके इक्कीस अंतराल करके आपको 22 में यह क्वेश्चन पूछ सकती है। तो ज़्यादातर फोकस हमारी इस पर होनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा याद करें और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.